गुड इवनिंग, मेरी रसोई में आपका फिर से स्वागत है। आज जो मैं आपको रेसिपी बताने जा रही हूँ वो है मेथी मटर मलाई की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। हमने मेथी आलू वगैरह बहुत कुछ डालकर हमने इसको बनाया है, पर आज मैं बना रही हूँ इसको मटर के साथ, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। जिसके लिए सबसे पहले मैंने क्या करना है, सबसे पहले मैंने एक पैन लिया है। पैन में मैंने पानी को बॉईल करने के लिए छोड़ दिया है। उसके अंदर मैंने हाफ के जी के लगभग मैंने मटर निकाले हुए हैं, वो मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। अब हमने इसको अच्छी तरह से बॉयल नहीं करना है, थोड़ा गर्म पानी और होने दो, यानी कि दो मिनट तक इसको इसी तरह गर्म पानी में छोड़ना है, जिससे कि ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाए। तो उसके बाद में हमने इसको पानी को बाहर निकाल देना है। हमारा पानी थोड़ा सा गर्म हो चुका है, तो अब हमने इसके अंदर वन से फोर टेबलस्पून के लगभग हमने नमक ऐड करना है और इसको अच्छी तरह से मिलाना है और हमने इसको दो मिनट के लिए इसी तरह से हाफ फ्लेम पे इसको छोड़ना है। जब तक हमारे मटर हैं जो बॉयल हो रहे हैं, तब तक मैं जो मेथी को है उसको थोड़ा सा फ्राई कर ली हूँ। तो सबसे पहले मैंने कढ़ाई ली है। कढ़ाई के अंदर मैंने टू टेबलस्पून के लगभग मैंने घी सॉरी तेल ऐड किया है और इसको मैंने थोड़ी देर के लिए गर्म करना है और उसके बाद में हमने मेथी इसके अंदर डालनी है। जब तक हमारा ऑयल गर्म हो रहा है तब तक ये हमारे मटर बॉयल हो चुके हैं। तो अब मैंने इसी तरह से इसको जो गैस है उसको मैंने ऑफ कर देना है। ये देखिए, ये हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब मैंने जो मेथी ली थी, मेथी को मैंने इस आ, काट लिया है और अब मैंने इसकी तेल के अंदर इस तरह से इसको डाल देना है और इनको अच्छी तरह से हिलाना है इस तरह से। तो अब हमने इसको दो मिनट तक इसी तरह से इसको अच्छी तरह से मिलाना है तेल के अंदर और अच्छी तरह से इसको हमने तेल के अंदर फ्राई करना है। ये देखिए, ये मैंने इस मेथी को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। ये देखिए, जब इसमें अभी भी पानी है मेथी के अंदर, तो हमने अच्छी तरह से इस मेथी का जो है पानी को आ, सुखा लेना है और इसी तरह से हमने चलाते रहना है। ये मेथी है जो हम लगभग आजकल हाफ के जी या वन के जी, हाफ के जी लेते हैं तो ये तोड़ते हैं तो काफ़ी सारी निकलती है, पर जब हमने इसको मिक्स करते हैं या इसकी हम सब्जी बनाते हैं तो ये बहुत कम क्वांटिटी में रह जाती है। तो इसीलिए जितनी आपको ज़रूरत हो उस हिसाब से आप मेथी लीजिए। ये बहुत अच्छी रेसिपी है। कोई भी गेस्ट हमारे घर पे आता है तो आप उसको ये रेसिपी बनाकर खिला सकते हैं। बहुत अच्छी रेसिपी बनती है ये और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। बच्चों को और बड़ों को दोनों को ही इक्वल, दोनों को ही पसंद आती है। इस तरह से हमने हिलाते रहना है।
जब तक कि ये हमारा पानी अच्छी तरह से सूख ना जाए। ये देखिए, ये हमारा पानी बिल्कुल सूख चुका है। तो अब हमने मेथी को अब कढ़ाई में से निकाल लेना है। जिस कढ़ाई के अंदर मैंने मेथी को फ्राई किया था, उसी कढ़ाई के अंदर मैंने ऑयल डाल दिया है। मैंने थ्री टेबल स्पून के अंदर करीब मैंने ऑयल डाला है। तो ये देखिए, ये हमारा ऑयल है जो लगभग गर्म हो चुका है। ये हमारा ऑयल है जो वो गर्म हो चुका है। अब मैंने इसके अंदर जीरे को ऐड करना है। ये हमारी मैंने इसके अंदर जीरे को ऐड कर लिया था। अब मैंने इसके अंदर प्याज प्याज मैंने दो लिए थे, उनको मैंने लंबे काटे हैं, वो अब इसके अंदर ऐड करने हैं इस तरह से। टमाटर टमाटर भी मैंने दो लिए थे, उनको भी मैंने इसी के अंदर ऐड करना है। लहसुन लहसुन मैंने पाँच से छह कलियाँ ली थी, वो इसके अंदर ऐड करनी है और हरी मिर्च को ऐड किया है। और जो मैंने काजू लिए थे, काजू मैंने दस से बारह लिए हैं, वो इसके अंदर ऐड करना है और अच्छी तरह से इनको मैंने रोस्ट करना है। ये मैंने सभी जो प्याज टमाटर थे मैंने एक कढ़ाई के अंदर डाल लिए हैं। अगर आप हरी मिर्च इसके अंदर डालना चाहते हो तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो अगर आप कम मिर्च खाना पसंद करते हैं तो आप इसको अवॉइड कर सकते हो। बट मैं थोड़ी लाल मिर्च है जो उसका कम ही यूज़ करती हूँ, तो इसलिए मैंने जो हरी मिर्च है वो दो से तीन डाल दी है। तो इसको हमने अच्छी तरह से फ्राई नहीं करना है, थोड़ा दो से तीन मिनट तक इसको रोस्ट करना है। तो इस तरह से मैंने कम फ्लेम पे इसको इसको मैं रोस्ट कर रही हूँ। तो इस तरह से हमने सभी जो प्याज टमाटर हमारे हैं, जो मसाला है, वो हम इसको अच्छी तरह से कर रहे हैं। आप इसके अंदर खड़े मसालों का भी यूज़ कर सकते हो, पर मैं खड़े मसालों को अवॉइड ही करती हूँ क्योंकि वो थोड़े गर्म होते हैं, तो इस वजह से मैं इसमें कम ही, सिर्फ मैं इसके अंदर जीरे का ही इस्तेमाल करती हूँ। ज़्यादातर सब्जियों में मैं जीरा ही डालती हूँ। अगर आप खड़ा मसाला है जैसे बड़ी इलायची, लौंग इलायची अगर आप डालना चाहते हो तो आप उसको डाल सकते हो, उससे भी इसका टेस्ट है थोड़ा सा अच्छा बनेगा। तो इस तरह से मैंने इसको चला रहना है दो से तीन मिनट तक। से तीन मिनट हो चुके हैं, मैंने गैस को ऑफ कर दिया है और अभी मैंने इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दिया और उसके बाद में मैंने इसको मिक्सी के अंदर ग्राइंड करना है और हमने एक मसाला रेडी करना है। ये देखिए, ये सभी प्याज टमाटर का और सभी जो हरी मिर्च वगैरह था उनका मैंने एक पेस्ट रेडी कर लिया मिक्सी के अंदर। तो इधर मैंने वही कढ़ाई ली है जिसके अंदर मैंने ये प्याज टमाटर को मैंने फ्राई किया था। तो अभी उसी कढ़ाई में मैंने टू थ्री टेबल स्पून मैंने ऑयल ऐड किया है और इसको मैंने अभी थोड़ी देर के लिए गर्म होने के लिए छोड़ देना है। अगर आप मेरी और भी रेसिपी देखना चाहते हो तो आप मेरे सरिता राणा चैनल पर जाइएगा, वहाँ पे आपको वेजिटेबल की, ब्रेकफास्ट की, डिनर की सभी तरह की आपको रेसिपी मिलेगी और बहुत ही इजी तरीके से मैंने वहाँ पे आपको बताया गया है। जो हमारे घर में नॉर्मल सभी चीज़ें होती है उसी आ, मसालों से मैंने सभी डिशेस रेडी की जी की हुई है। तो आप एक बार ज़रूर जाइएगा, चेक कीजिएगा, देखिएगा और आपको वहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी मिलेंगी। तो आपको अगर अच्छी लगे तो आप अपने दोस्तों के साथ उनको शेयर भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा, जिससे कि मैं और आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी बनाऊँ। तो इसी तरह से ये देखिए, ये हमारा जो ऑयल है वो गर्म हो रहा है। तो इसके अंदर थोड़े से मसाले, प्याज वगैरह रह गए थे, तो इस वजह से ये थोड़ा सा हो रहा है डिस्टर्ब था, तो कोई बात नहीं है। तो इसी तरह से हमने ये जो ऑयल है वो मैंने थोड़ी देर और गर्म करना है, तो थोड़ा कच्चापन ना रहे तेल के अंदर और जो टेस्ट है जो सब्जी का वो ख़राब ना हो, तो इसलिए हमने थोड़ी देर के लिए और इसको तेल को हमने करना है, गर्म करना है। तो ये देखिए, ये हमारा लगभग तेल है जो ये गर्म अच्छी तरह से हो रहा है। वैसे मैं सरसों का तेल ही यूज़ करती हूँ, तो अगर आपके पास कोई भी तेल हो आप यूज़ कर सकते हो। अगर आप इसके अंदर घी से अगर आप ये सब्ज़ी बनाना चाहते हो तो आप उससे भी बना सकते हो, पर मैं मोस्टली सरसों का तेल ही यूज़ करती हूँ हर वेजिटेबल के अंदर। कभी-कभी जो घी होता है वो मैं यूज़ कर लेती हूँ। तो ये देखिए, ये हमारा जो ऑयल है अच्छी तरह से गर्म हो चुका है और जो ये पेस्ट बनाया था मैंने वो इसके अंदर मैंने डालना है इस तरह से। जो बाकी इसके अंदर रह गया हो तो उसके अंदर हमने पानी डालना है और इस तरह से हमने इसको सभी जो जो पेस्ट था उसको हमने ऐसे मिक्स कर लेना है। ये देखिए, अब हमने इसको अच्छी तरह, ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है पेस्ट का। तो इस तरह से हमने इसको चलाना है। तो हमने इसको इसी तरह चलाते रहना है। तो जो हमारा पेस्ट बच गया था हमने उसके अंदर पानी ऐड करना है। इस तरह से पानी ऐड करने के बाद में हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और जो हमने पानी के अंदर जो पेस्ट हमारा बचा था वो भी हमने इसके अंदर ऐड कर लेना है और इसको भी हमने अच्छी तरह से इस तरह से मिक्स करना है। और अब हमने अच्छी तरह से मसाला जो हमारा पेस्ट है अच्छी तरह से उसको अब हमने फ्राई करना है। और अभी हमने इनके इसके अंदर सूखे मसाले भी ऐड करने हैं। तो अभी हम इसको एक मिनट हम इसी तरह इसको पकाएंगे और उसके बाद में हम इसके सूखे मसाले ऐड करेंगे। सूखे मसालों में मैंने सबसे पहले नमक ऐड किया है। नमक मैंने हाफ टेबल स्पून लिया है। तो इसको भी हमने अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स करना है। और हरी लाल मिर्च पाउडर वो मैं बहुत कम मात्रा में यूज़ करती हूँ, तो इसलिए मैंने इसमें वन से फोर टेबल स्पून ही लिया है। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हो, इसलिए मैंने हरी मिर्च इसमें ज़्यादा ऐड की हुई है। तो हमने गरम मसाला गरम मसाला मैंने ऐड किया है और हल्दी पाउडर। और अब हमने सभी मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करना है और जो हमारा पेस्ट है उसको मसाले को अच्छी तरह से हमने पकाना है, जो कि हमारी सब्ज़ी का जो कलर है बहुत ही अच्छा आएगा। ये देखिए, ये हमारा मसाला मेरे को चार से पाँच मिनट हो चुके हैं इसको भुनने में। तो ये हमारा मसाला भी एक से दो मिनट और लगेंगे। तो ये देखिए, ये साइडों में से ऑयल निकलना स्टार्ट हो जाएगा, जिसका मतलब है हमारा जो ग्रेवी है वो अच्छी तरह से बन चुकी है। तो इसी तरह से अभी मैं इसको एक से दो मिनट तक और इसको मैं भूनूँगी, क्योंकि मैं जब तक अच्छी तरह से इसको मसाले को नहीं भून लेती तब तक मुझे सेटिस्फाई नहीं मिलता। तो क्योंकि उसी से ही जो सब्ज़ी है उसका कलर आता है और उसी से ही हमारा जो स्वाद होता है सब्ज़ी का वो आता है। तो इसी तरह से ये देखिए, तो अभी हमने ये वैसे लगभग रेडी, पर फिर भी मैं इसको एक से दो मिनट तक और मैं इसको भूनना चाहूँगी। तो इसी तरह से ये देखिए, ये हमारी जो मसाला है, ये देखिए बहुत अच्छी तरह से भुन चुका है। ये देखिए, ये मैं आपको दिखाती हूँ नज़दीक से। ये देखिए, ये ऑयल भी निकलना स्टार्ट हो चुका है, जिससे कि पता लगता है कि ये हमारा जो मसाला है, ग्रेवी है, बहुत अच्छी तरह से भुन चुकी है। तो अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी हमारी मेथी इस तरह से, और अब हमने इसको अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स कर लेना है। ये देखिए, ये देखिए बहुत अच्छी तरह से बन रही है। तो इसी तरह से हमने इनको अच्छी तरह से मिक्स करना है। और अब मैं इसके अंदर मटर ऐड कर रही हूँ। मेथी को ऐड करने के बाद अब मैं इसके अंदर मटर ऐड करूँगी। ये देखिए, ये मैं इसमें पानी में से इनको निकाल लिया था और अब मैंने इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। ये देखिए, मेथी मटर को मैंने ग्रेवी के अंदर अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। ये देखिए, बहुत अच्छा कलर आया। अब मैंने इसको लो फ्लेम पे ढक कर दो मिनट तक और पकाना है। ये देखिए, ये दो मिनट हो चुके थे। ये देखिए, मैंने इसको ढक के इसको पकाया था कि मैंने इसका ढक्कन उतारा है। तो ये देखिए, ये बहुत अच्छी तरह से बनकर रेडी हुई है। देखिए, इसका कलर भी कितना अच्छा है। और अब हमने लास्ट के अंदर इसके अंदर मलाई को ऐड करना है। आप घर पे बनी हुई या मार्केट की कोई भी मलाई ऐड कर सकते हो। मैंने घर पे बनी हुई मलाई ली है और उसको मैंने ऐड किया है। तो इस तरह से ये देखिए, अब हमने मलाई को और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करना है और अभी चलाते रहना है इस तरह से। ये देखिए, ये आप कोई भी मलाई मार्केट से लाई हुई भी यूज़ कर सकते हो और घर पे जो हम दूध को बॉईल करते हैं उसके ऊपर जो मलाई मलाई होती है उसको भी हम निकाल के इसके साथ यूज़ कर सकते हैं। तो अब एक मिनट तक हमने इसको भी अच्छी तरह से इसके साथ मिक्स करना है। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छी जो है डिश बनकर रेडी हुई है और एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक बार आप इसको ट्राई करोगे तो आप इसको घर पे बार बार बनाओगे। तो ये देखिए, कोई ज़्यादा ताम जाम नहीं है कि इसमें खड़े मसाले जो कि कभी कभी हमारे घर पे नहीं भी होते, वो डालने हैं। आप सिंपल मेथड से आप एक बार ज़रूर इसको बनाकर देखिएगा, बहुत अच्छी रेसिपी बनकर रेडी होगी। ये देखिए, ये मलाई डालने के बाद मैंने इसको दो मिनट तक बिना ढके मैंने इसको लो फ्लेम पे पकाया है। तो अब ये बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। ये देखिए, इसका कलर कितना अच्छा है। तो अब मैंने गैस को बंद कर देना है और ये सर्विंग के लिए बिल्कुल रेडी है।